जी हाँ दोस्तों तो आपने सई वीडियो पर क्लिक किया अगर आप भी मेरी तरह आप देख लो मेरी स्क्रीन मॉबाइल इसी तरह से अपने वाट्सआप के अंदर डार्क मोड चलाना चाहते हो या फिर कैसे यूज होगा ये डार्क मोड तो इसी के बारे में आज हम बात करन और अपने वाट्सआप के अंदर आना है वाट्सआप के अंदर आने के बाद आपको सेटिंग के अंदर क्लिक करना सेटिंग के अंदर क्लिक करोंगे तब या पर चार्ट का ऑप्शन रहता है इसके उपर क्लिक रहता है या पर उपर देखो मेरे जो है ये ऑप्शन दे र आप प्लेस्टोर के अंदर जाओंगे और अपडेट कर दोंगे तो आप सोच रहे हो कि मुझे यह उप्षन है डार्क मोड का वो मिल जाएगा तो आपको यह उप्षन है जो नहीं मिलने वाला आपको मेरा यह वीडियो फुल पूरा देखना होगा तभी आपको है वो डार्क मोड का ओप्षन मिलेगा लाश तक तो आपको करना क्या होगा कि मेरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वाट्सॉप इसी बीटा वर्जन क्योंकि यह अभी डार्क मोड का ओप्षन अभी बीटा वर्जन के अंदर है तो आपको बीटा वर्जन कहां से मिलेगा तो मैंने मे लेरी के अंदर save किया और फिर मेरी description में डाला हुआ WhatsApp तो आपको मेरी description में जाना है और वहां से इस WhatsApp को है आपको download कर लेना है उसको download करने के बाद आप उस WhatsApp को install करोंगे तो आपको यह problem face हो सकती है कि वह आपका app WhatsApp है वह install ना हो तो आपको क्या करना है कि अपने mobile के अंदर आ जाना है mobile के अंदर आना है और फिर यहां पर आप देख लेना आपके अंदर security का option होगा security के option आप जब open करोंगे तब यह पर Google product का कुछ दे रखा होगा तो उपर चैटिंग का option देगा यह पर यह दोनों जो option रहते हैं इनको आपको है जो वह off कर देना है फिर आपको जो मेरी discussion में दिया हुआ है उस WhatsApp को आपको on कर देना है आप on करोंगे और इसको install करती आप वहाँ पर चैटिंग के अंदर जाना और चाट के अंदर जाकर देखोंगे तो आपको यह सब option है वह मिल जाएंगे तो अभी मैं मैं लेकर चलता हूँ आपको मेरी mobile recording screen पर पूरा clear आपको बताता हूँ कि आपको कैसे कैसे इसको install करना है और आपको भी dark mode कैसे कैसे मिलेगा तो चलेगा जब मेरी mobile recording screen पर इस तो आपका WhatsApp है कुछ इस तरह से दिखाए देगा तो सबसे पहले आपको अपने backup को है जो recover कर देना फिर आप मुझे मत बोलना की आपकी वज़े से मेरे सभी contact और number वगेरा कट हो गए मेरे सभी message वगेरा तो यहाँ पर चार्ट backup का option रहता है यह देख लो यहाँ से backup कर देना backup करने के बाद फिर आपको यहां से अपने WhatsApp को install कर देना है तो यह आपको कर देना फिर आप अपने WhatsApp को install करोंगे तो आपको एक प्रॉब्लम आएगी कि और एप इस नौट नौट इस्टॉल वह प्रॉब्लम आए तो आपको setting के अंदर आना सिक्युरिटिए के अंदर आने के बाद Google product यह पर option दे रखहए इसके अंदर आजा है गूगल प्रोडेक्ट अप्शन दे रहा है इसके अंदर आना है और सेंटिंग के अंदर क्लिक कर देना और यहां पर जो भी है है इनको turn off करने देना है दोनों को तब आपका जो वो वार्टोप है वो install हो जाएगा install होने के बाद आपको अपने ID, password वगएरा डाल कर logging कर देना है फिर logging करने के बाद आप setting के अंदर आगकर आप यहाँ पर देखोंगे अपने चार्ट के अंदर आने के बाद तो यहाँ पर option उपर दिखाई देगा theme तो यहाँ पर आपको dark theme कर देनी है जब भी आप dark theme करोंगे तो कुछ आपको इस टैप से आपका workshop है वो दिखाई देगा देखो इस टैप से आपका workshop दिखाई देग तो चलिए गाइज आज की वीडियो में इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में